वेलकम स्टूडेंट्स, स्वागत है हमारे YouTube channel your Success Coaching Centre में। आज मैं आपके समक्ष नौवीं वर्ग की जो सोशल साइंस है उसका सेट नंबर दो पेश करने जा रहा हूँ। तो सेट दो का जो पहला प्रश्न है हम उसकी ओर चलते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, फ्रांस की क्रांति कब हुई? तो फ्रांस की क्रांति कब हुई? तो इसमें ऑप्शन है चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को पहला, दूसरा ऑप्शन है चौदह जुलाई सत्रह सौ उनासी को, तीसरा है चौदह जुलाई सत्रह सौ उनहत्तर को, चौथा ऑप्शन है चौदह जुलाई सत्रह सौ उनचास को। तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा पहला, चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी। अगला प्रश्न है, टाइद क्या है? प्रत्यक्ष कर, अप्रत्यक्ष कर, धार्मिक कर या कृषि कर? तो टाइद एक प्रकार का धार्मिक कर है। फ्रांसी, अगला प्रश्न हमारा है, फ्रांसीसी समाज में सत्ता और सामाजिक हैसियत को अभिव्यक्त करने वाली श्रेणी को क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर हमारा चार ऑप्शन में है, सामंत, पादरी, सर्व, सर्वहारा या एस्टेट। तो फ्रांसीसी समाज तीन हैसियत के आधार पर तीन स्टेट में तीन श्रेणियों में बटा था, फर्स्ट स्टेट, सेकंड स्टेट और थर्ड स्टेट। इसका उत्तर ये स्टेट हो जाएगा, श्रेणी के आधार पर बांटे जाने वाले। मार्सिले क्या है? तो मार्सिले ऑप्शन है रूस का राष्ट्रगान, अमेरिका का राष्ट्रगान, फ्रांस का राष्ट्रगान और भारत का राष्ट्रगान। तो मार्सिले एक राष्ट्रगान है फ्रांस का, तो इसका उत्तर हो जाएगा फ्रांस का राष्ट्रगान। अगला प्रश्न हमारा है, सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में फ्रांस की राजगद्दी पर कौन आसीन था? तो सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में फ्रांस की राजगद्दी पर कौन आसीन था? पहला ऑप्शन है लुई पंद्रहवां, लुई सोलहवां, नेपोलियन या लेनिन। तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा पाँच का लुई सोलहवां। अगला प्रश्न है, रूस के संपन्न किसान को क्या कहा जाता है? तो रूस के संपन्न किसान को ऑप्शन है सामंत, पादरी, मसाई या कुलक। तो इसका उत्तर हमारा सीधा सीधी हो जाएगा कुलक।
अगला प्रश्न है, मार्फा वार्सिलेवा कौन थी? मार्फा वार्सिलेवा एक जादूगर है, एक बहादुर महिला कारीगर, एक अनपढ़ किसान या एक शिक्षिका। तो इसका उत्तर जो हो जाएगा, एक बहादुर महिला कारीगर थी, इसका उत्तर यही हो जाएगा। सेंट पीटर्सबर्ग का नया नाम क्या है? तो सेंट पीटर्सबर्ग रूस का एक शहर है जिसका नाम बदला गया है हाल फिलहाल में। पेरिस, मॉस्को, कारखा दोनों या पेत्रोग्राद। तो इसका उत्तर हो जाएगा पेत्रोग्राद। अगला प्रश्न है, समाजवादी विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे? Robert Owen, Louis Blanc, Karl Marx या फ्रेडरिक एंजल्स। तो समाजवादी विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे? इसका उत्तर हो जाएगा कार्ल रॉबर्ट ओवेन। भारत के कुल भूभाग का क्षेत्रफल कितना है? भारत का कुल भूभाग का कुल क्षेत्रफल बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर है। भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है? भारत का सबसे पूर्वी देशांतर रेखा इलाहाबाद से होकर गुजरती है, जिसका हम भारत का याम्योत्तर रेखा भी मानते हैं। और ये जो है बिरासी दशमलव तीस डिग्री पूर्व में है। नेपाल देश की सीमा किस राज्य से नहीं होकर गुजरती है? तो उत्तराखंड, बिहार और झारखंड, उत्तर प्रदेश नेपाल की सीमा को टच करती है, जबकि झारखंड एक ऐसा राज्य है जो नेपाल की सीमा या सरहद को नहीं टच करती है। भारत को भौगोलिक आकृतियों के दृष्टिकोण से कितने वर्गों में बांटा गया है? तो भारत को भौगोलिक दृष्टिकोण से छह वर्गों में बांटा गया है। हिमालय में स्थित भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन है? ये तो दुनिया की सबसे ऊंची चोटी हिम एवरेस्ट है, लेकिन भारत की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा है। लेकिन कश्मीर का वो हिस्सा जो पाकिस्तान में अधिकृत है, पीओके, वहाँ का जो केटू है, जिसको गॉडविन ऑस्टिन कहते हैं, वो एवरेस्ट के बाद सबसे दूसरी सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। कश्मीर की है, कश्मीर का ही हिस्सा है, लेकिन फिर भी भारत अधिकृत नहीं है, पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर का वह भाग है। अगला प्रश्न है, पूर्वांचल श्रृंखला का भाग नहीं है। तो पूर्वांचल श्रृंखला का भाग कौन नहीं है? तो पूर्वांचल श्रृंखला का भाग शिवालिक पर्वत श्रेणी को हम पूर्वांचल श्रृंखला का भाग नहीं मानते हैं। एक स्थलीय भाग जो चारों जो चारों ओर समुद्र से घिरा होता है, चारों ओर जो भाग स्थलीय भाग समुद्र से घिरा होता है।
इसको हम द्वीप कहते हैं। प्रायद्वीप वो ऐसा भाग को कहते हैं जो तीन ओर घिरा रहता है तो इसका उत्तर हमारा जाएगा द्वीप हो जाएगा, प्रायद्वीप नहीं होगा। A land which is surrounded by water, एक ऐसी भूमि चारों तरफ़ समुद्र से घिरी हुई हो, आइलैंड कहलाती, आइलैंड अर्थात द्वीप, तो द्वीप इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गंगा मैदान में वैदिका जैसी आकृति किस भाग में प्रदर्शित होती है? तो किस भाग में प्रदर्शित होती है, इसका उत्तर हो जाएगा भांगर। अगला प्रश्न है, गंगा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? गंगा उत्तराखंड के गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, ऋषिकेश के आसपास। डल झील किस राज्य में स्थित है? डल झील जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला प्रश्न हमारा है, गेहूँ, चना, जौ की आदि किस प्रकार की फ़सलें हैं? गेहूँ, चना, जौ आदि किस प्रकार की फ़सलें हैं? तो ये रबी फ़सल है, इसको हम रबी फ़सल बोलेंगे। हरित क्रांति की मुख्य विशेषता क्या है? हरित क्रांति जिसका भारत में जिसका जनक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है, इनकी वजह से भारत ने जो खाद्य जो फ़सलें उत्पादन की जाती है खाने पीने की, वो खाने पीने की जैसे मुख्य फ़सलें गेहूँ और चावल जो है उसके उत्पादन में वृद्धि करना। तो इसका उत्तर जो हो जाएगा गेहूँ और चावल में अप्रत्याशित रूप से वृद्धि। बहुविध फ़सलें, बहुविध फ़सल प्रणाली क्या है या बहुत ज़्यादा बहुफसली प्रणाली किसे कहते हैं? तो इसका हो जाएगा उत्तर, एक वर्ष में किसी भी भूमि पर एक से ज़्यादा फ़सल पैदा करना, ये बहुफसली प्रणाली का एक उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अपनी आजीविका के लिए श्रवण ने एक डेयरी की दुकान खोली है। श्रवण की यह क्रिया किस प्रकार की क्रिया है? क्योंकि आजीविका के लिए श्रवण ने एक दुकान खोली है तो यह कृषि से दूर है यह कार्य, इसलिए गैर कृषि क्रिया होगी। एच वाई भी, तो एच वाई भी जो आया है यहाँ पे, तो एच वाई भी को कहते हैं high yield variety. H Y V तो high yield, high yield variety crops, वैसी फ़सल जो बहुत ज़्यादा उत्पादन करती है उसको हम एच वाई भी कहते हैं, जिसको संकर बीज भी कहते हैं, उन्नत बीज भी कहते हैं, जो अच्छे फ़सल, तो इसका अधिक उत्पादन करने वाला बीज हो जाएगा इसका।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से कारक जनसंख्या के गुणवत्ता को बढ़ाते हैं? साक्षरता दर, लोगों का स्वास्थ्य, कौशल निर्माण या इनमें सभी। तो इसका उत्तर जो हो जाएगा, इनमें से सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत सरकार की पहल सर्व शिक्षा अभियान का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? भारत में सर्व शिक्षा अभियान का मुख्य उद्देश्य छः से चौदह साल के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराना, ये सर्व शिक्षा अभियान का मुख्य उद्देश्य रहा है। इनमें से कौन प्राथमिक क्षेत्र का एक उदाहरण है? तो प्राथमिक क्षेत्र का मुख्य एक उदाहरण पशुपालन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसी एक खेत में पाँच लोग काम कर रहे हैं, यदि उनमें से दो लोगों को हटा दिया जाए तो उत्पादन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यह किस प्रकार की बेरोजगारी को इंगित करता है? यह एक प्रच्छन्न बेरोजगारी है। तो जिस काम दो लोग तीन लोग कर सकते थे वहाँ दस लोग काम करने के लिए लगे हुए हैं। तो आजीविका तो स्रोत तो वही है, लेकिन इनकम नहीं बढ़ रही है, तो ये प्रच्छन्न बेरोजगारी है। तो प्रच्छन्न बेरोजगारी में यह हो जाएगा। अगला प्रश्न है, शिक्षा एवं स्वास्थ्य द्वारा विकसित किए गए मानक मानव मानव को अर्थशास्त्र में क्या कहा जाता है? तो उसको मानव पूंजी कहते हैं। इसको हम क्या बोलेंगे? मानव पूंजी। लोकतंत्र शासन का वह रूप है जिसमें जनता शासकों का चुनाव करती है। अगला प्रश्न है, चीन में राष्ट्रपति नियुक्त करने का अधिकार किसी है? चीन में राष्ट्रपति नियुक्त करने का अधिकार कम्युनिस्ट पार्टी को है, चीनी कांग्रेस पार्टी को, क्योंकि वहाँ एक दलीय स्वतंत्र एक दलीय व्यवस्था लागू है और उसी के अंतर्गत वहाँ की जो पार्टी है कांग्रेस पार्टी, चीनी कांग्रेस, वही प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति का चुनाव करती है। चीन में इसका उत्तर है जिम्बाब्वे स्वतंत्र कब हुआ? तो इस जिम्बाब्वे स्वतंत्र कब स्वतंत्र हुआ? तो जिम्बाब्वे स्वतंत्र 1980 में हुआ, तो इसका उत्तर हो जाएगा 1980। अगला प्रश्न है, रॉबर्ट मुगाबे कहाँ के राष्ट्रपति थे? रॉबर्ट मुगाबे जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति थे, तो इसका उत्तर भी जिम्बाब्वे हो जाएगा। दक्षिण अफ्रीका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? दक्षिण अफ्रीका उन्नीस सौ बानवे में स्वतंत्र हुआ और इसका प्रथम राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला थे, जो प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति बने जो दक्षिण अफ्रीका के, और इन्होंने आजीवन रंगभेद के खिलाफ लड़ाइयाँ लड़ी। संविधान सभा संविधान सभा संविधान के संबंध में इनमें से कौन सा कथन असत्य है? तो संविधान के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो इसका उत्तर जो हमारा हो जाएगा, यह सरकार के अधिकारों की सीमा को नहीं बताता या यह सरकार के अधिकारों की सीमा नहीं बताता है। भारतीय संविधान सभा के लिए कब चुनाव कराए गए थे? भारतीय संविधान सभा के लिए चुनाव कब कराए गए थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा जुलाई 1946 में संविधान के सभा के लिए चुनाव कराए गए थे। इनमें से कौन भारतीय संविधान सभा के सदस्य नहीं थे? तो संविधान सभा के सदस्य अंबेडकर, नेहरू, जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद ये संविधान सभा के सदस्य थे, लेकिन महात्मा गांधी संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। इनमें से भारतीय संविधान सभा संविधान का बुनियादी मूल्य कौन नहीं है? तो भारतीय संविधान का बुनियादी मूल्य असहिष्णु, ये भारतीय संविधान में निहित नहीं है, ये इस ये बुनियादी मूल्य भारतीय संविधान में नहीं है। इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित कौन नहीं है? तो इसमें हो जाएगा इंदिरा गांधी संविधान सभा के सदस्य। इंदिरा गांधी उस उस दौर में उन्नीस सौ सत्तर अस्सी के दौर में हुई, जबकि संविधान सभा का प्रारूप समिति का सदस्य उन्नीस सौ पैंतालीस छियालीस में ही तैयार हो गया था। तो आज मैंने आपके समक्ष नौवीं वर्ग की सोशल साइंस का दूसरा सेट को रखा। आने वाले दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा सेट का आपके समक्ष पेश किया जाएगा। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि आप तक लेटेस्ट वीडियोज़ की अपडेट पहुंचती रहे। धन्यवाद।